हाई फ्रेंट्स में नहीं सर्प जी तो आप देखना शुरू कर चुकिया है इसके आर लाइनिंग पॉइंट आज किस वीडियो में सीखेंगे कि अगर आपने वो नहीं देखिए तो पहले जाके वो देखिए एंड फंक्शन किसी स्पैसिफिक डेट के साथ लॉजिकल कंडिशन किस तरीके से लगाता है तो यहां पर मेरे पास कुछ हाइपोथर्टिकल डेटा है जिसमें मेरे पार डेट्स और सेल हैं तो यहां पर मैं उन ही डेट्स के सामने true result चाहता हूं, जो मेरी condition को मीट करें कंडिशन क्या है, अगर start date मेरी 12 है, और end date 29 है, इन दोनो डेट्स के बराबर या इन दोनो डेट्स के बीच की कोई डेट हो तो उस ही के सामने true result हाई, otherwise false होच सा है मैं यहाँ पर फॉर्मला लगाता हूं एंड लॉजिक वन लॉजिक वन क्या देता हूं अगर मेरे पास इपाइव में जो डेट है यानि यह जो डेट मैंने सेलेक्ट किया अगर यह स्टार्ट डेट के बराबर है या उससे ज्यादा है यानि 9 15 यह नौ 16 इस तरीके और इसको फ्रीज करेंगे फ्रीज किसलिए करेंगे अगर मैं इसको फ्रीज नहीं करूँगा और मैंने इस फॉर्मला को नीचे की तरफ पेस्ट किया तो यह सेल भी मूव हो जाएगा तो मैं नहीं चाहता है कि इस सेल को मूव करूँ तो इसको मैं फिक्स करने के लिए एक फोर प्रेस करूँगा, कॉमा, लॉजिक टू, अब मैं क्या लॉजिक देना चाहता हूँ कि अगर यहां पे जो डेट आ रही है, यह डेट मेरी एंड डेट की कंडिशन को मीट कर रही है, या एंड डेट के बराबर हो, या उससे पहले वाली डेट साहिए, यानि नो भी इस तो मैं इसको सेलेक्ट कर लिया, और less than, or is equal to, क्या होनी चाहिए, end date, यानि या तो इससे कम हो, या इसके बराबर हो, और इसको freeze करेंगे, packet close, enter, और इसको मैं ट्रेक कर देता हूँ, आप देखेंगे मेरे पास यहां पे true result आया, मैं इसको highlight कर देता हूँ, और चेक करते हैं वो मेरी start date के बाद की date है, और end date से पहले की date है, अशागर तो मैं आपको मेरा वीडियो पसंद आयागा, और पसंद आया है, तो please मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर के, thank you so much